देखिए कितनी टेस्टी और स्वादिष्ट rasmalai बनके हमारी तैयार हुई है। देखो कितना अच्छा कलर आया और कितनी अच्छी हमारी rasmalai बनके तैयार हुई है, वो भी सिर्फ एक लीटर दूध में। तो आप भी इसको घर में बना सकते हो। मैं चम्मच से काट के दिखाती हूँ कितनी soft है। देखो कितनी soft है rasmalai हमारी और कितनी ही स्पंची है, एकदम बिल्कुल मार्केट जैसी, बिल्कुल ऐसा ही टेस्ट आएगा, बिल्कुल मार्केट जैसा। आप भी इसको घर में तैयार कर सकते हो। तो चलिए हम बनाते हैं, rasmalai बनाकर तैयार करते हैं। हेलो फ्रेंड, मैं हूं Sonal, Tasty Tadka with Sonal में आपका स्वागत है। तो चलिए बनाते हैं हम rasmalai. तो rasmalai बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे। तो मैंने एक लीटर दूध डाल दिया है इसमें और इसको बॉईल होने के लिए रख देंगे। तो ये दूध हमारा बॉईल हो रहा है, इसको बीच-बीच में हम चलाते रहेंगे। चलाने से क्या होता है, इसके ऊपर हमारी मलाई नहीं जमेगी। देखो ऐसे चलाते रहेंगे, ये जो मलाई पड़ जाती है ना वो भी ताकि इसके अंदर मिक्स हो जाए। देखिए दूध हमारा बॉईल हो गया है। अब इतना ही बॉईल, इसमें एक बॉईल हो गया है ये। अब इसमें हम सिरका, सिरका डालेंगे ताकि हमारा दूध, दूध है जो उसका छेना बन जाएगा। तो इसमें हम थोड़ा सा इसको मिक्स कर लेंगे और अब डालेंगे इसमें हम सिरका। तो मैंने दो चम्मच सिरका लिया है और एक चम्मच पानी मिक्स कर लिया है इसमें। तो एक चम्मच डाला पहले सिरका और फिर हम इसको चलाएंगे। एक साथ सारा सिरका नहीं डालेंगे, चलाते चलाते सिरका डालेंगे, ठीक है। पहले हमने एक चम्मच सिरका डाला था, चला लिया। अब दूसरी चम्मच डालेंगे सिरका और अब चला लेंगे इसमें। अब दूध को हम चला लेंगे, धीरे धीरे चलाएंगे हम दूध को। और देखो दूध में से छेना बनना स्टार्ट हो गया है। देखो मैं चम्मच से दिखाती हूँ, देखो कितना अच्छा छेना बनना स्टार्ट हो गया है हमारा। लेकिन अभी इसमें प्रॉपर छेना बन के तैयार नहीं हुआ है। धीरे धीरे जब इसका कलर बिल्कुल बिल्कुल चेंज हो जाएगा ना, तो समझो कि हमारा छेना बन के तैयार हो गया है। तो देखो कलर बिल्कुल चेंज हो गया है इसका, हल्का हल्का ग्रीन आ गया है इसमें कलर। तो हमारा छेना बनके बिल्कुल तैयार हो गया है। अब इस छेने को हम गैस बंद कर देते हैं और इस छेने को किसी छलनी में, में निकाल के अलग कर लेते हैं, पानी अलग छेना अलग कर लेते हैं। तो गैस बंद कर दिए। अब गैस को बंद करके रख देंगे। अब इसको किसी छलनी में निकाल लेंगे। मैंने एक छलनी ली है, उसके ऊपर मैंने ये कपड़ा रख दिया है। आपके पास मलमल का कपड़ा हो वो रखना या कैसा भी कपड़ा रखना जिसमें हमारा पानी अलग हो जाए। बिल्कुल डाल दिया। अब ये देखो कितना गर्म है ना, इसलिए इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि ये soft बना रहे।
और इसमें से जो सिरका है ना, उसकी खटास है वो निकल जाए इसमें से। तो इसको हम चला लेंगे थोड़ा सा। चलाने के बाद इसको बांध के थोड़ी देर के लिए रख देंगे किसी चीज़ से दबाकर, ताकि इसमें से सारा पानी निकल जाए। तो देखो मैंने इसको धो लिया है ठंडे पानी में और बांध के अब किसी प्लेट में रख दूंगी मैं इसको। प्लेट में रखो या किसी चीज़ से दबा के रखना है। हाँ देखो रख दिया मैं इसको, चकले से दबा के रख दिया है मैंने इसको। अब हम एक पैन लेंगे दूध बनाने के लिए, rasmalai के ऊपर जो दूध डलता है ना वो बनाने के लिए। और इसमें मैंने एक लीटर दूध लिया है। और गैस को कर देंगे हम चालू और ये बॉईल हो रहा है। तो इसमें सबसे पहले हम केसर लेंगे। केसर को वो गर्म दूध डाल के इसको फूलने के लिए रख देंगे ताकि केसर अपना कलर छोड़ दे। तो देखो मैं थोड़ा सा इसमें हल्का गर्म हो गया है ये दूध, और हल्का गर्म दूध को ही केसर में डाल के रख दूंगी। चलो ये दूध इतने गर्म हो रहा है, इसको गर्म होने के लिए रख देते हैं। और मैंने इधर एक पैन लिया है, एक इसमें एक गिलास पानी डाला है मैंने और, और एक कटोरी इसमें चीनी डाल देंगे। चीनी डालने के बाद थोड़ा सा पानी और डाल देती हूँ इसको और गर्म होने के लिए इसको छोड़ देते हैं। थोड़ा सा चला के थोड़ा सा पानी डालूंगी इसमें। हाँ तो गर्म होने के लिए इसको रख देंगे। हल्का हल्का गर्म हो गया है ये, थोड़ा सा चीनी को मिक्स कर देते हैं। इसको अच्छे से बॉईल होने के लिए रख देते हैं। तो देखो छेना बनके तैयार है हमारा। इसको किसी एक परात में निकाल लेते हैं, बड़ी सी परात में, ताकि अच्छे से इसको मैक्स कर सकें हम। देखो ले लिया है इसमें, इसको अच्छे से उंगलियों से मिक्स कर लेंगे। अब ऐसे मिक्स कर लिया। अब हथेली से अच्छे से इसके जो दाने हैं ना वो ख़त्म करने के लिए पाँच से दस मिनट तक इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और करना हमें हथेली से ही है, फिंगर से नहीं, हथेली से थोड़ा खींचते हुए मिक्स करना है ताकि
दाने सारे ख़त्म हो जाएं।
मुझे पाँच से दस मिनट हो गए तो चेक करते हैं कि अच्छे से हुआ है या नहीं हुआ। थोड़ी सी एक गोली बना के देखेंगे, इसमें हल्की हल्की दरारें बन लग रही हैं, तो अभी हमारा ये तैयार नहीं हुआ है। छेना अभी इसमें दानेदार रह गया है, इसमें दाने हल्के हल्के रह गए हैं। तो पाँच से दस मिनट तक और करूँगी मैं इसको। थोड़ा जितना आराम से थोड़ा टाइम दे के इसको मिक्स करेंगे ना, उतना ही अच्छा हमें रिजल्ट मिलेगा। तो देखो एक बार चेक कर लेते हैं, मुझे पाँच से दस मिनट हो गए हैं, एक बार चेक कर लेते हैं। हमारी गोलियां बहुत अच्छी बन ली हैं, बन रही हैं। तो हम इसके चलो बना के लड्डू से बना लेते हैं। हमें लड्डू नहीं बनाने, गोल गोल बनाएंगे तो वो रसगुल्ले बन जाएंगे, इसलिए हमें थोड़ा सा हाथ से प्रेस करके इनको चपटा सा कर देना है। तो देखो हमने कितने अच्छे बना लिए हैं इसकी। ज़्यादा बड़ी नहीं बनाऊंगी मैं, छोटी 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 बनाई है मैंने।
तो देखो, क्योंकि ये पानी में जाने के बाद फूलती भी हैं तो मैंने सारी तैयार कर ली हैं ये। अब पानी में डाल देती हूँ धीरे धीरे। पानी मेरा अच्छे से बॉईल हो चुका था। अब मैं ऐसे ही सारी बॉलों को डाल दूँगी इसमें। तो इनको डालते वक्त हमें इसमें पलटे का यूज़ हम बिल्कुल नहीं करेंगे इसमें, क्योंकि पलटे का यूज़ करने से ये टूट सकती हैं। और देखो कितनी अपना आप ही ऊपर आ गई है ना तो समझो बन के बहुत अच्छी तैयार हुई हैं ये हमारी। तो चलिए दूध को देख लेते हैं, दूध भी हमारा बॉईल हो चुका है ये। तो देखो दूध भी हमारा अच्छे से बॉईल हो चुका है। इसमें दो चम्मच खदका आने के साथ इसमें मैंने दो चम्मच चीनी डाल दी है। दो से तीन चम्मच डाली थी क्योंकि मुझे मीठा कम रखना है इसलिए। तो आप अपने हिसाब से मीठा रख सकते हो। मैंने इसमें केसर जो भिगोया था वो भी डाल दिया है। मीठा अपने हिसाब से रखना, कम ज़्यादा, बहुत से ज़्यादा तेज़ खाते हैं, बहुत से कम खाते हैं। और वैसे भी रसमलाई में मीठा थोड़ा कम ही अच्छा लगता है। तो देखो चम्मच पे भी गाढ़ा गाढ़ापन आ रहा है ना तो समझो कि हमारा अच्छे से बॉईल हो गया है ये दूध। थोड़ी देर और बॉईल कर लेते हैं हम इसको। ऐसे चला चला के बॉईल करेंगे ताकि इसके ऊपर अच्छे से मलाई ना जम पाए। दूध को इतना गाढ़ा होने के लिए टोटल 20 से 25 मिनट लगेंगे और दूध अच्छे से हमारा गाढ़ा हो गया है। हमने पहले तो तेज़ गैस करी थी और फिर बाद में सिम गैस पर इसको बॉईल कर लिया है। और ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे दूध को। तो हमारा दूध हो चुका है ये, है ना। घर की बनी हुई चीज़ काफ़ी अच्छी लगती है और उसमें पता भी होता है हमने क्या क्या डाला है, तो इसलिए घर पर ही बनाओ, बहुत टेस्टी बनेंगी। तो हमारा गैस हमने बंद कर दिया है, इसको हल्का ठंडा होने देते हैं। अब हमारी देखो ये भी फूल के ऊपर आ चुके हैं, देखो कितना बड़ा साइज़ हो गया है इनका, है ना। तो हमारी बनो बन गई है ये, बहुत अच्छी बन के तैयार हुई है देखो ये हमारी, है ना। ऐसे ही धीरे धीरे बस एक बॉईल और लेंगे इसमें हम, एक बॉईल और ले लेंगे हम इसमें और फिर हमारी ये बन के बिल्कुल ready है। बस दो थोड़ी देर का और बॉईल ले लेते हैं इसको, थोड़ा सा हल्का सा पैन पैन हिला के मिक्स कर देते हैं ताकि ऊपर से भी हो जाए ये। तो हम गैस को बंद कर देते हैं अब और ठंडी होने के लिए रख देते हैं। देखो हमारी ये ठंडी हो गई है। अब ठंडी होने के साथ इसको निकाल लेते हैं, किसी अच्छे से बॉईल में निकाल लेते हैं। बहुत आराम आराम से निकालेंगे। दूध बना के तैयार करा था ना, वो ठंडा हो गया है, इसलिए मैंने ठंडे पानी में नहीं डाला। अब इसको इसके ऊपर सारी रसमलाई जो निकाल ली थी हमने और जो दूध बना के तैयार करा है वो डाल लेंगे हम।
देखो कितने अच्छे से सारा दूध भी हमारा इतना गाढ़ा अच्छा बना है, बहुत अच्छा बना है। तो देखो हमारी rasmalai बनके तैयार है। इसको बादाम, पिस्ता, काजू जिससे आपको तैयार करना है उससे डेकोरेट कर लेते हैं। मैंने इसमें काजू और बादाम डाले। तो देखो कितनी टेस्टी बनके तैयार हुई है हमारी। मैं एक तोड़ के भी दिखा देती हूँ आपको। तो देखो कितनी स्पंची है, बहुत ही soft है जो आसानी से टूट गई है और बहुत ही स्पंची भी है ये हमारी। और दूध भी देखो कितना गाढ़ा है। और एक बार बनाओगे तो दोबारा बनाने का आपका मन करेगा, इसीलिए मेरी वीडियो को देखो और बनाओ और स्वादिष्ट rasmalai का मज़ा लो। Okay bye. मेरी चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो ओके बाय।